नमस्कार मित्रों, मेरा नाम डॉक्टर दवल गुत्ता है, मैं इसे कंसर्टेंट डी-एम गेस्ट्र एंट्रोजिस्ट मिशन गेस्ट्र होस्पिटल लंदाबाद में कार्या रदू, आज हम बात करेंगे कोलोनोस्कूपी के बारे में, कोलोनोस्कूपी याने एक दुर्बीन जो लेटरिंग के रास्ते से मलाज शेकितवार से पूरी बड़ी आंट की जाती है, वहां से हम पूरा बड़ा आंट और छोटी आंट का लास्त हिसा जो रहता है, इलियम, उसकी जात कर सकते हैं, जो कोलोनोस्कूपी है, वो कप करनी चाहिए, वो मुत्खित पर यह जो लं जुज मुशन की तकलिफ हो, या लंबे टाइम से कब्च की तकलिफ हो, वेट लोस हो रहा हो, या लेटरिंग में ठून आ रहा हो, और फरू आ रहा हो, या फिर किसी को कुछ सिटी स्कैनिया सोनोग्राफी में गांट फगे रही दिखाई गई हो, ऐसे मरीज़ों के लिए पी बहुत ही जरूरी टेस्ट है, उसके लिए जनरली धर्दी को अगले दिन या सुबह में एक प्रिपरेशन दी जाती हैं जो पेट साफ करने के लिए, जिसको पॉली एथिलिंग लाइकोल बोलते हैं, उसके साथ में हम सीमेथिकॉन जैसा एक स्वालिशन पर देते हैं, जिससे आतों को हम अच्छी तरह से देख पाते हैं, उसके बात में पेशन को पात से छे घंटे बुखे पेट रहकर अंडर रणे स्थिशा यह पोसीजर करने रहती हैं, तो जैसे कि आप देख रहा हैं, अभी यह बड़ी यात में हैं, यह जो असंडिंग कोलों का एरिया ह वहां से हम आगे दिखेंगे तो यह सिकम यानि की जो बड़ी यात का लास्ट पाट रहता है, वहां पर पहुंचेगे यह जो है, इसको हिपेटिक प्लेक्सर बोलते हैं, यह जो लीवर शेड़ो है, इसको आप ग्रेई शिरिया है वो और यह अभी हम सिकम में पहुँच चुछे हैं, यह जो आप सामने दिख रहे हैं, उसको जो अपेंडिक्स का अंद्रूनी हिस्सा है और इसको हम आइसी वाल यानिकी इलियोसिकल जंक्शन या आइलियोसिकल वाल बोलते हैं, वहां से स्मॉल बोल यानिकी छोटी याद की सुरुवात होती हैं, यह छोटी याद का जाच करनी बहुत ही जुरूरी है, क्योंकि बहुत तार यह काफी सारे कुरोनोस्कोपी में मिस हो जाता है, तो वहां की बीमारी पकड़ में नहीं आती है, जैसे कि कुरोंस डिजिस हैं, इंफ की इलियम का एक्जमेनेशन करना बहुत ही जरूरी है क्योंकि के टाइम में, तो यह हम देख रहे हैं कि इलियम की जो चमड़ी है, वो कंप्लिटी नॉर्मल है, इस मरीज की सोनोग्राफी में दिया गया था कि थोड़ा यहां पर सुजन बगेरा है, इसके लिए हम इसको ए करेता है, जिसको हम NBI मोड गोलता है, यानि की नेरो बेंड इमेजिंग, उसमें हम कई पेशेंट्स में अरली स्टेज में कोई डिजीज हों, जैसे की कैंसर वगेरे की शुरू आती, कुछ निशानिया है, उसको हम बहुत गहरी तरह से जाच कर सकते हैं, यह जो आप दिख होता है कि नहीं, जब भी आप करवाते हैं, तो आप आपके डॉक्टर से परामर्ज कर लीजे कि वो NBI कोरोनोस्कूपी है या नहीं, तो कि आज के जमाने में वो बहुत ही जरूरी है, जिससे हम अरली स्टेज में कैंसर डाइग्नोस कर सकते हैं, तो पेशेंट्स का छोटे से छोटी थेरापी में है, प्यूरेटिव रिशेक्शन हो जाता है, मतलब उनका एंडोस्कूपी से ही ट्रिट्मेंट हो सकती है, अदरवाइस वो आगे बढ़ गए या तो बाकी आगे जाके बहुत बड़ी सर्जरी में वो कनमर्ट हो जाता है, तो यह एक NBI मोड है, जो स्पेशली ऑलिंपस का जो 190 सिरीज या उसके आगे वाली सिरीज में ही उपलब्द है, उसके अलावा हमें एक्जामीनेशन के टाइम में यह बहुत ही ध्यान दरटना पड़ता है कि पेशेंस के जो बहुत ही पेन होता है, एक तो दिन एडमेट रहना पड़ता है, तो उसक प्रोसीजर के बाद पेशेंस को इतना पेन नहीं होता है, बाकी प्रिवियसली जो पुराने एंडोस्कोप थे उसमें हम जो एर से कोरोनस्कोपी कर दे थे, उसमें पेशेंस को बहुत ही पेन रहता है, एक तो दिन एडमेट करना पड़ता है, उसके अलावा एक जो वाटर प्रिशेंस प्रेशंट बोलता है इसका भी बहुत ही सिगनीफिकन्स है को नसकोपी के दोरन, तो उससे हमारा प्रोसीजर टाइम बहुत कम हो जबता है, पीशेंस का एनेस्टेशा में से रिक और टाइम बहुत जल्दी रहता है, और हम बहुत क्लियर ली देख पाते हैं पूरी आतों को फटाफट क्लीन कर सकते हैं तो इसम गैश्टो होस्पिटल में और सबसे एडवांस एंडोस्कोप के साथ उगलत दें अगर आपको कराने की सला दी गई है तो जरूर हमारा सुमपर्ट करें थेंक यू